हलो दोस्तो, विल्कम बैक टो माई चैनल, दोस्तो आज हम एक्स्प्लेइन करने जा रहे हैं 2015 में आई एक ट्रामा थ्रिलर मुवी जिसका नाम है पैट सिस्टर, तो चलिए वेडियो शुरू करते हैं, मुवी की शुरुआत होती हैं और हम जेसन नाम के एक लड़की को देख जो एक नन को मार कर ये उसके कपड़े पहल लेती हैं अब स्कूल की चुटिया खत्म हो चुकी थी इसलिए जेसन और उसकी सिस्टर जोई अपने स्कूल वापस आते हैं जेसन यहां अपनी प्रिंसिपल से मिलता है जिनका नाम रिबैका होता है इसके बाद हम प्रिंसिपल रिबैका को देखते हैं जो एक दूसरी टीचर सोफिया से मिलती है सोफिया का आच स्कूल में पहला दिन था इसलिए रिबैका सोफिया को स्कूल दिखाने लेकर चाती है रास्ते में सोफिया जेसन से मिलती है जेसन से बात करने के बाद सोफिया अपने कमरे में आती है हम कि कमरे में आकर सोफिया अपने लापटॉप में जेसन की काने सुनती है और ये अपने लापटॉप में ही जेसन को किस भी करती है ये देख हम जान पाते हैं कि सोफिया पहले से ही जेसन को जानती है और ये किसी मकसद से ही यहाँ पर आई है अगले दिन सोफिया क्लास में आती है क्लास में सोफिया जेसन को एक लड़की से बात करते हुए देखती है इस लड़की का नाम सारा होता है इन दोनों को बात करता देख सोफिया को काफी जलन महसूस होती है इसलिए सोफिया सारा को जेसन से दूर बठा देती है क्योंकि सोफिया खुद जेसन को लाइक करती थी क्लास खत्म होने के बाद हम देखते हैं कि जेसन सारा को किस कर रहा था कि तभी यहां पर सोफिया आती है सोफिया इन दोनों को किस करता देख लेती है सोफिया यहां काफी जलन महसूस करती है इसलिए सोफिया यहां आकर जेसन को क्लास में जाने को कहती है जेसन के यहां सी जाने के बाद सोफिया यहां सारा पर गुस्सा होती है और यह सारा को जेसन से दूर रहने के लिए भी कहती है क्लास खत्म होने के बाद सोफिया जेसन से कुछ important बात करने के लिए जेसन को अपने कमरे में आने के लिए कहती है जेसन जब सोफिया से मिलने आता है तब यह यहां देखता है कि सोफिया अपने कपड़े चेंज कर रही होती है दरसल यह सोफिया का एक प्लान होता है ताकि ऐसा करके यह जेसन को अपनी तरफ अट्राक्ट कर सके लेकिन जेसन जब सोफिया को आधे कपड़ों में देखता है तब ये सोफिया से मिलने बिना ही यहां से चला जाता है ये देख सोफिया काफी खुश होती है क्यूंकि इसने जो प्लान बनाया था वो काम्याब होता है अब वीकेंड के समय जेसन अपने घर जा रहा था कि तभी सारा यहां जेसन से मिलने आती है ये दोनों यहां पर बात कर ही रहे थे कि तभी सोफिया इन्हें यहां पर बात करते हुए देख लेती है इसलिए ये सारा पर काफी गुस्सा होती है इसके बाद हम जेसन को देखते हैं जो कि अपने घर पर अपने म्यूजिक की प्राटिस कर रहा था कि तभी यहां पर सोफिया आती है सोफिया यहां चुप कर जेसन के म्यूजिक को सुन रही थी कि तभी जेसन को यहीं सारा का कॉल आता है ये देख सोफिया फिर से सारा पर काफी गुस्सा होती है क्यूंकि सोफिया जब भी जेसन के करीब आने की सोचती है तो बीच में सारा आ जाती है इसलिए सोफिया यहाँ पर एक प्लान बनाती है सोफिया छुक कर सारा के कमरे में आती है और ये सारा के बुक में कांजे की पुडिया चुपा देती है अगले दिन क्लास में सारा अपनी बुक खोलती है तब सोफिया इसमें कांजे को देख लेती है अब सारा के पास से गांजा मिलने की वजह से सारा को इस स्कूल से सिस्पेंड कर दिया जाता है स्कूल के टीचर सभी स्टूडेंट के कमने की तलाशी लेले हैं जिसके वजह से टीचर को जेसन के कमने में भी एक वाइन की बॉटल मिलती है टीचर जेसन से इस वाइन के बारे में पूछते हैं तब जेसन कहता है ये वाइन इसकी नहीं है लेकिन टीचर जेसन की बात नहीं मानतें टीचर जेसन को भी स्कूल से सस्पेंड करने लगते हैं कि तभी सोफिया इनसे कहती है कि ये लोग जेसन को स्कूल से सस्पेंड ना करें बल्कि इन्हें उसे एक और मौका देना चाहिए इसलिए टीचर जेसन को सजा के तौर पर स्कूल में मौजूद सभी सिस्टर्स की हेल्प करने के लिए कहते हैं दरसल अभी जेसन की रूम में जो वाइन की बॉटल मिली थी इस बॉटल को सोफिया ने ही यहां पर रखा था यहां हमें सोफिया के बारे में भी पता चलता है दरसल सोफिया का असली नाम लॉरा होता है जो की एक अमीर और साइको किस्मिकी लड़की होती है एक दिन लॉरा इंटरनेट पर जेसन को सिंगिंग करते हुए देखती है जिसकी वजह से लॉरा जेसन के दिवानी हो जाती है लॉरा जेसन के करीब आने के लिए ये जेसन की सोशल मीडिया अकाउंट से उसके बारे में जानने की कोशिश करती है जिसकी वजह से लॉरा को यहां पता चलता है कि सोफिया नाम की एक टीचर जेसन की स्कूल में आने वाली है इसलिए लॉरा सबसे पहले सोफिया से मिलती है लॉरा यहां सोफिया को मार देती है जिसकी वजह से लॉरा खुद सोफिया बनकर जेसन के स्कूल में आती है अब वीकेंड आ चुका था जिसकी वजह से सारे स्टूरिंस अपने घर जाते हैं लेकिन जेसन को स्कूल में ही रुखना पड़ता है क्योंकि इसे यहाँ पर साफ सफाई करनी थी जेसन यहाँ पर काम कर ही रहा था कि तब ही यहाँ पर सोफिया आती है जो जेसन की मदद करने लगती है सोफिया यहाँ अपने कपड़ों के बटन खोल कर जेसन को अपनी तरफ अट्राप करने की कोशिश करती है इसी रात जेसन अपने कमरे में सो रहा था कि तब ही सोफिया यहाँ आती है सोफिया जेसन के पास आती है तो जेसन की नीन खुल जाती है सोफिया यहां जेसन को किस करने लगती है लेकिन जेसन को ये सब ठीक नहीं लगता क्योंकि जेसन सोफिया को अपनी टीचर मान रहा था लेकिन सोफिया जेसन को अपनी बातों में फसाती है जिसकी वजह से Jason, Sofya के साथ घपागब करता है अगले दिन Jason को काफी बोरा लग रहा था कि इसने अपनी ही टीचर के साथ में घपागब किया Jason जब अपने कमरे में नहीं होता तब Sofya यहां पर आती है और यह यहां Jason के कपड़ों को समेल करने लगती है अगले दिन क्लास में टेस्ट होता है जहां जोई को काफी कम नंबर मिलते हैं कम नंबर मिलने से जोई काफी साड होती है लेकिन सोफिया जोई से कहती है कि ये टेंशन ना ले क्योंकि ये इसका दोबारा से टेस्ट लेंगी ये सुनकर जोई काफी खुश होती है जोई जब अपने दूसरे टेस्ट देने के लिए क्लास में आती है, तब ये यहाँ पर आंसर शीट को देखने लगती है, कि तब ही यहाँ पर सोफिया आ जाती है, जो जोई को आंसर शीट देखते हुए पकर लेती है, दरसल इस आंसर शीट को सोफिया ने ही यहाँ पर रख ताकि ये जोई को चीटिंग करते हुए पकर सके। सोफिया जोई को प्रिंसिपल रबैका के पास लेकर आती है और कहती है कि जोई अपने टेस्ट में चीटिंग कर रही थी इसलिए इन्हें स्कूल से सस्पेंड कर देना चाहिए लेकिन रबेका कहती है कि जोई इनके क्लास की सबसे स्मार्ट लड़की है और एक छोटी से गलती के लिए इसे स्कूल से नहीं निकारना चाहिए इसके बाद हम जेसन को देखते हैं जो चर्च में अपनी गलतियां बताने के लिए आता है कि तभी यहां पर सोफिया भी आ जाती है सोफिया यहां जेसन के साथ फिर से घपागप करती है कुछ दिनों के बाद सारा जेसन को अपने घर पार्टी के लिए बुलाती है जेसन जब यहां पार्टी में आता है तब सारा जेसन को किस करने लगती है Jason को यहाँ Sophia के ही विजिन्स आ रहे थे इसलिए Jason यहां Sarah को रोकता है और party से चला जाता है Jason यहाँ drink कर रहा था कि तभी एक officer Jason के पास आता है यह officer Jason को arrest करने ही वाला था कि तभी यहाँ पर Sophia आ जाती है Sophia officer को समझाती है जिसके वजह से ये officer यहाँ से चला जाता है अब Sophia Jason को अपने घर लेकर आती है Sophia यहाँ Jason को फिर से seduce करने लगती है और यह यहाँ अपने कपड़े उतार कर Jason को अपने साथ खपागप करने के लिए कहती है लेकिन जेसन को ये सब ठीक नहीं लगता और यहां से उठकर चला जाता है अगले दिन क्लास शुरू होती है प्रिंसेपल रबेका सारा को क्लास में लेकर आती है सारा को देखकर सोफिया का सारा का सारा मूड खराब हो जाता है सोफिया जेसन को सारा से दूर रहने के लिए कहते हैं लेकिन जेसन सोफिया की बात नहीं मानता और ये सोफिया की सामने ही सारा से बात करता है ये सब देखकर सोफिया को काफी कुस्ता आता है इसलिए रात में सारा जब अपने कमरे में नहा रही थी तब यहाँ पर सोफिया आती है जो सारा को वाश्रूम में ही मार डालती है इसके बाद जब सारा से मिलने जोई आती है तब यह यहाँ सारा को मरा हुआ दिखती है सारा की मौद से जेसन और जोई काफी साड होते है जेसन को यहां लग रहा था कि सोफिया ने ही सारा को मारा है इसलिए यह सोफिया से उसके बारे में पूछता है लेकिन सोफिया जेसन को कुछ भी नहीं बताती और यहां से चली जाती है अब वीकेंड आ चुका था इसलिए जेसन और जोई वापस अपने घर आते हैं कैसे Sophia इसे blackmail कर रही है Zoe जब Jason की बात सुनती है तब ये Sophia के बारे में जानने की कोशिश करती है एक दिन Sophia जब अपने कमरे से बाहर होती है तब Jason और Zoe छुप कर उसके कमरे में आते हैं इन्हें यहाँ Sophia का laptop मिलता है ये laptop असली Sophia का होता है इस laptop में Sophia के कई सारे images होती है कमरे में Jason को एक और laptop मिलता है और ये जब इसे open करते हैं तब इन्हें इसमें Jason के कई सारे photo देखने को मिलते हैं यहाँ इन्हें पता चलता है कि Sophia का असली नाम Laura है इसलिए ये दोनों Laura की सच्चाई को सब के सामने लाना चाते थे जिसकी वजह सी ये सबसे पहले Principal Rebecca के पास आते हैं लेकिन वो अपने कमरे में नहीं होती हम देखते हैं कि Principal Rebecca को Sophia के उपर शक हो गया था और ये Sophia से कहती है कि तुम कौन हो क्यूंकि मुझे पता चल गया है तुम असली Sophia नहीं हो ये सुनकर लौरा कुछ भी नहीं कहती और ड़ने लगती है Principal Rebecca UP पुलिस को कॉल करने लगती है लेकिन लौरा इन पर हमला करके इन्हें मार देती है उधर Jason और Zoe Principal Rebecca को ढून रहे थे कि तब ही इनके पास लौरा आती है जोई उससे कहती है कि हमें पता चल गया है कि तुम असली Sophia नहीं हो और हम ये बात सबको बताने जा रहे हैं ये कहकर ये दोनों यहां से जाने लगती है कि तब ही लौरा पीछे से जोई पर हमला कर देती है लौरा जोई को जान से मारने ही वाली थी कि तब ही यहां पर प्रिंसिपल रबैका आ जाती है जो कि काफी इंजर्ड होती है लौरा जोई को छोड़ कर प्रिंसिपल रबैका का गला दबाने लगती है लेकिन जेसन एक स्क्रूड राइवर से लौरा पर हमला कर देता है जिसकी वज़़ से लौरा यही पर मर जाती है मूवी के लास सीन में हम देखते हैं कि जेसन और जोई का स्कूल कंप्लीट हो चुका है जिसकी वज़़ से ये दोनु अपने पैरेंस के साथ घर जाने लगते हैं इसी के साथ ये मूवी यही पर खत्म होती है Thank you so much for watching.